So hello traders, my name is Akhand Pratap Singh and I welcome you all to Trading Techstreet. So friends, आज की वीडियो कहीं ना कहीं बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट एंड स्पेसिफिक होने वाली है, बिकॉज आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि कैसे हम लोग सेवन, सेवन सिंपल स्टेप्स में intraday trading को मास्टर कर सकते हैं। तो वीडियो में हम लोग क्या-क्या कवर करेंगे वो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक इंपॉर्टेंट कंसेप्ट बताता हूँ, शायद आपके साथ वो प्रॉब्लम होती हो। देखिए तो देखिए अगर आपने फॉर एग्जांपल ट्रेड लिया है एबीसी स्टॉक में, अब अगर ट्रेड लॉस में जाने लगता है ना तो आपको ये नहीं पता चलता है कि कहाँ पे ट्रेड में निकलना है। रियलिटी क्या है कि ये प्रॉब्लम सभी लोग फेस करते हैं। देखिए रीज़न क्या है कि आपने ट्रेड लिया, फॉर एग्जांपल आपने किसी से पूछा या फिर Telegram पे आपने किसी से देखा या फिर आपने न्यूज़ चैनल या फिर कहीं से भी आपने रिकमेंडेशन ली, तो आपको ये तो पता चला कि एबीसी स्टॉक में आपको बाइंग करनी है एग्जैक्ट लेवल पे, बट आपको ये नहीं पता है कि कहाँ पे स्टॉप लॉस रखना है, कहाँ पे प्रॉफिट रखना है। अगर आपको पता भी होगा ना तो भी आप ट्रेड को मैनेज नहीं कर पाओगे, बिकॉज आपने खुद की रिसर्च वहाँ पे नहीं की है। जब तक आप खुद की रिसर्च नहीं करेंगे तब तक आपको ये नहीं पता होगा कि कहाँ पे आपको ट्रेड लेना है, कहाँ पे प्रॉफिट लेना है, कहाँ पे स्टॉप लॉस रखना है। Without proper research we gets confuse. देखिए सिंपल फंडा है, अगर आप रिसर्च नहीं करेंगे तो आप कन्फ्यूजन होने वाली है, बिकॉज कभी कभी शेयर अगर आपने बाइंग किया थोड़ा सा प्रॉफिट दिखाएगा, फिर शायद नीचे भी आ सकता है, तो वहाँ पर आपको कैसे हैंडल करना है ये आपको नहीं पता होता है। तो आज की वीडियो में मैं आपको ऐसे ही कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स बताने वाला हूँ, कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बताऊंगा जिससे कि आपकी Trading कहीं ना कहीं स्पेशली intraday trading में आप मास्टरी कर लेंगे। सेवन स्टेप्स बताऊंगा, अगर आप इन सेवन स्टेप्स को फॉलो करते हैं तो डेफिनेटली आपकी Trading बहुत ज़्यादा इंप्रूव होने वाली है। देखिए अगर मैं आपको दिखाऊं तो यहाँ पे एंड यहाँ पे मैंने कॉपी में दोनों जगह नोट किया है मुझे क्या क्या आपको बताना है। रीज़न इसलिए दिखा रहा हूँ, देखिए कोई भी चीज़ मैं आपको बताता हूँ विथ फैक्ट बताता हूँ, मतलब खुद का एक्सपीरियंस है इसमें, खुद का पर्सनल एक्सपीरियंस है, बुक से भी मैंने कुछ चीज़ें पढ़ी हैं उसको यहाँ पे मैंने नोट डाउन किया है जिस टॉपिक में मैं आपको बताने वाला हूँ, और जहाँ से भी जो भी कोर्सेज से मैंने थोड़ा बहुत सीखा है उन सभी पॉइंट्स को भी मैंने यहाँ ऐड करके रखा है। अब देखिए दिखाने का मतलब ये था कि सर आप भी कॉपी पेन लेके बैठिए, कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को एंड पॉइंट्स को नोट कीजिए, जिससे कि क्या होगा कि आपकी हैबिट में आएगा, लिखने से आपकी हैबिट में आता है। तो डेफिनेटली वीडियो आपको हेल्प करेगी। मैं आपको एक एक पॉइंट करके बताऊंगा कि कैसे आपको intraday trading को अप्रोच करना चाहिए विथ प्रोफेशनल माइंडसेट, जिससे कि आप कंसिस्टेंट बेसिस पे Trading में profitable बन पाए। अब सबसे पहले फ्रेंड्स अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड अगर वीडियो अच्छी लगती है तो डेफिनेटली वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो चलिए मैं आपको पॉइंट वाइज सभी चीज़ें बताता हूँ। Thank you. So first point हम लोग का फ्रेंड्स क्या रहेगा कि आपको कोई एक मार्केट चूज़ करना है, पिक अ स्पेसिफिक मार्केट। कहने का मतलब क्या है, अगर आप intraday trading करते हैं तो बहुत लोग क्या करते हैं कि इक्विटी में करते हैं, मतलब कैश में, कुछ लोग फ्यूचर में करते हैं, some people are doing in options and कुछ लोग कमोडिटी करते हैं, कुछ लोग क्रिप्टोज भी कर रहे हैं। कहने का मतलब सिंपल है कि सर आपको किसी एक मार्केट को चूज़ करना है, या तो आप कैश में कीजिए या फिर आप फ्यूचर में कीजिए या फिर आप ऑप्शंस में कीजिए। फ्रॉम माई पर्सनल एक्सपीरियंस अगर आप इक्विटी कैश में करते हैं starting in beginning of your trading career तो आपके लिए फेवरेबल रहेगा, बड़े लॉस आपको नहीं होंगे। ऑप्शंस आप थोड़े दिन बाद ऑब्वियसली शिफ्ट कर सकते हैं आफ्टर सम गेटिंग एक्सपीरियंस।
सो आपको मार्केट चूज़ करना पड़ेगा। मार्केट का मतलब क्या है कि ऐसे अगर आप कैश में भी करते हैं तो आपके पास ऐसी वॉच लिस्ट हो जिसमें मूवमेंट हो। अब पता चला आपने पेनी स्टॉक्स में ट्रेडिंग चालू कर दी इंट्राडे, ऊपर नीचे बड़ी मूवमेंट हो रही है, आपको स्प्रेड्स का घाटा हो रहा है, तो आपको अच्छे स्टॉक्स लेने हैं। अगर आपके पास वॉच लिस्ट नहीं है तो आप हमें व्हाट्सएप करके ले सकते हैं। और अगर मैं आपको टिप बताऊं तो आप nifty 50 के अच्छे स्टॉक्स निकाल लीजिए जो इंट्राडे में एक अच्छी परसेंटेज ऑफ मूवमेंट करते हैं, बिकॉज परसेंटेज वाली मूवमेंट होगी तभी हम लोग प्रॉफिट्स कैप्चर कर पाएंगे। सेकंड पॉइंट आपका क्या रहेगा, डिफाइन एन एज और स्ट्रेटजी दैट सूट्स यू। कहने का मतलब सिंपल है कि आपको कोई स्ट्रैटेजी ढूंढनी पड़ेगी। अब आपने यूट्यूब से सीखी है या फिर आपने कोर्स करके सीखा है या फिर आपने खुद बनाया है, डजेंट मैटर, मैं उस पर नहीं बोलूँगा बिकॉज स्ट्रैटेजीज आपको कहीं ना कहीं मिल जाती हैं, हमारे चैनल पर भी है, आप खुद भी बिल्ड कर सकते हो अगर आप चार्ट पर टाइम स्पेंड करते हो तो। कहने का मतलब ये है कि आपके पास एक स्ट्रैटेजी होनी चाहिए। स्ट्रैटेजी का मतलब क्या होता है, higher probability of one thing happening over another. मतलब क्या है कि अगर किसी स्ट्रैटेजी को आप फॉलो करते हो तो उसकी जो चांस है ऑन सैम्पल बेसिस 100 में से मान लीजिए 60 टाइम्स, 70 टाइम्स, 80 टाइम्स उसकी प्रोबेबिलिटी है प्रॉफिटेबल पे जाने की। अब 80, 90%, 95% चीज़ें नहीं होती हैं, मैं आपको कभी नहीं बोलूँगा। 60%, 50%, 70% भी अगर आपकी स्ट्रेटजी अच्छी है, एक्यूरेट है, then you can make a good amount of money. अब देखिए स्ट्रैटेजी में भी दो चीज़ें आती हैं, या तो आप लाइव मार्केट में स्ट्रैटेजी अपनी अप्लाई करो या फिर आप एक दिन पहले important support, resistance, trend line, breakout, breakdown, volume and indicators का यूज़ करके कुछ अच्छे स्टॉक्स फिल्टर आउट कर सकते हो जिसमें आप अगले दिन ट्रेड को लेके अपने ट्रेड्स को मैनेज कर सकते हो। सो दोनों तरीके से आप ट्रेडिंग कर सकते हैं। कुछ लोग gap up and gap down भी करते हैं, मॉर्निंग में ही अपना ट्रेड एग्जीक्यूट कर लेते हैं, कुछ लोग आफ्टरनून में करते हैं, तो डिपेंड करता है कि आपकी स्टाइल कौन सी है। तीसरा पॉइंट आपका रहेगा टाइम फ्रेम। देखिए टाइम फ्रेम आपको चूज़ करना पड़ेगा। बहुत लोग क्या करते हैं कि कुछ दिन 5 मिनट करेंगे, after some days they are doing trading in 10 minutes. तो देखिए 10 मिनट, 5 मिनट, 30 मिनट नहीं, आप ऐसे नहीं कर सकते हैं। आपको सिंपल एक टाइम फ्रेम पे स्टिक रहना है। बहुत लोग क्या करते हैं, सबसे कॉमन प्रॉब्लम है, 5 मिनट में ट्रेड करेंगे लेकिन एग्जिट करेंगे 10 मिनट में। जी नहीं, ये तो एकदम आपको रूल बना ही लेना है कि जिस टाइम फ्रेम में आप एंट्री करोगे उसी टाइम फ्रेम में आपको एग्जिट भी करना है। अब अगर मैं आपको टाइम फ्रेम के रिगार्डिंग एक बोनस टिप बताऊं तो मैं पर्सनली 15 minute, 30 minutes, hourly and daily इन सभी टाइम फ्रेम को यूज़ करता हूँ ट्रेड लेने के पर्पज़ के मतलब से। ट्रेड जब एग्जीक्यूट करना होगा तो ऑब्वियसली मैं केवल 5 मिनट का यूज़ करूंगा, एग्जिट करने के लिए भी 5 मिनट का यूज़ करूंगा। For trend purpose I will be using daily time frame, for important support resistance I will be using 30 minutes and hourly time frame. तो इन सब चीज़ों का आप यूज़ कर सकते हैं। मल्टीपल टाइम फ्रेम एनालिसिस कहीं ना कहीं आपको हेल्प जरूर करेगा। अब देखिए क्या होता है कि एक टिप आपको और मैं बता दूँ, अगर आप हायर टाइम फ्रेम में थोड़ा सा 30 मिनट्स, आवरली एंड डेली तीनों में सिंक होते हैं, मतलब तीनों टाइम फ्रेम अगर आपका अपसाइड का है, ठीक है, अगर तीनों टाइम फ्रेम आपका अपसाइड का है तो क्या होगा कि आप ट्रेंड के साइड हैं, तो ट्रेंड के अगर आप साइड जाएंगे तो आपको कहीं ना कहीं बड़े प्रॉफिट्स देखने को मिलेंगे, जल्दी प्रॉफिट्स होंगे आपके, और आपकी जो एक्यूरेसी होगी वो भी कहीं ना कहीं as compare to going against the trend अच्छी होने वाली है। फोर्थ पॉइंट हम लोग का रहेगा ट्रेड एंट्री। देखिए देखिए ट्रेड एंट्री का मतलब क्या है कि आपको पता होना चाहिए आपको ट्रेड कहाँ पे लेना है। बहुत लोग क्या होता है, ट्रेड आता है डर के मारे ट्रेड नहीं ले पाते हैं और वो ट्रेड प्रॉफिट में चला जाता है।
तो अगर आपको अपनी स्ट्रैटेजी, अपनी एज पे भरोसा है, अगर आपको अपनी और अगर आपको एज के हिसाब से एंट्री मिलती है, डिफाइन द रिस्क, आप सिंपली रिस्क को डिफाइन कीजिए एंड ट्रेड को एग्जीक्यूट कीजिए। कोई सेकेंड थॉट आपके माइंड में नहीं आना चाहिए। बहुत लोगों को प्रॉब्लम क्या होती है, सभी चीज़ प्लानिंग करके बैठे हैं बट जैसे ही ट्रेड आता है ट्रेड को एग्जीक्यूट नहीं कर पाते हैं। तो ये एक बहुत बड़ी स्किल है जो सीरियसली बताऊं बहुत लोग नहीं कर पाते हैं। तो आपने डेफिनेटली इस पर भी थोड़ा सा वर्क करना पड़ेगा। ट्रेड बनेगा तुरंत ट्रेड लेने वाला हूँ with defining my proper risk management and position sizing. Fifth point हम लोग का रहेगा स्टॉप लॉस। देखिए स्टॉप लॉस का मतलब क्या है, प्रॉपर तरीके से स्टॉप लॉस, ऐसा नहीं कि बस स्टॉप लॉस कहीं भी रैंडमली लगा दिया, विथ प्रॉपर पोजीशन साइजिंग। मैंने वीडियो डाल रखी है पोजीशन साइजिंग कैलकुलेटर की, आप उसको रेफर कर सकते हैं। वहाँ पे मैंने एक एक्सेल सीट भी बना रखी है जिससे कि आप प्रॉपर पोजीशन साइजिंग अपनी Trading में कर पाएंगे with your proper risk management. अब प्रॉब्लम क्या होती है कि लोग स्टॉप लॉस को एक्सेप्ट नहीं करना चाहते। स्टॉप लॉस का बहुत लोग क्या कंसीडर करते हैं कि वो गलत कंसीडर हो चुके हैं। जी नहीं, स्टॉप लॉस का मतलब सिंपल है सर, आपने अपने लॉस को स्टॉप किया है। अगर आप मीनिंग देखें स्टॉप लॉस की, स्टॉप लॉस आपने लॉस को स्टॉप कर दिया, छोटा कर दिया। तो आप क्या कीजिए, मान लीजिए आपने 500 पे बाइंग की, 498 was your stop loss and 505 was your target. 505 पे हमारा टारगेट होता है, 500 पे हमारी एंट्री थी और 498 मेरा स्टॉप लॉस था। अब देखिए आपने जो दो रुपये स्टॉप लॉस लगाया है ना, इसका मतलब समझिए क्या होता है, प्रॉपर तरीके से समझिए। स्टॉप लॉस का मतलब क्या होता है कि आपने दो रुपये का चांस दिया है, आपने पाँच रुपये का टारगेट सोचा है, आपने दो रुपये का चांस दिया है कि अगर इसको पाँच रुपये जाना होगा तो ये मेरे अगर दो रुपये अगेंस्ट जाएगा so I can tolerate up to two rupees, but उससे नीचे जाएगा तो ये जो मेरा प्रेडिक्शन था कहीं ना कहीं गलत हो गया है, प्रेडिक्शन गलत हुआ है, मैं Trading में गलत नहीं हुआ हूँ, है ना। On sample basis I will be profitable. तो दो रुपये का मैं चांस दूंगा, अगर इससे नीचे जाएगा तो ये मेरा पर्टिकुलर प्रेडिक्शन गलत हो गया, इस ट्रेड से मैं लॉस को एक्सेप्ट करके निकल जाऊंगा। स्टॉप लॉस का मतलब इतना होता है, ठीक। लॉस एक्सेप्ट करना आपको सीखना पड़ेगा। अब देखिए बहुत लोग क्या करते हैं कि स्टॉप लॉस माइंड में रखते हैं। जी नहीं, स्टॉप लॉस सिस्टम पे होना चाहिए। जैसे आपने ट्रेड लिया, एग्जैक्ट साइमल्टेनियसली आपका स्टॉप लॉस ऑर्डर भी तुरंत जाना चाहिए। Six point will be taking profits. ये सबसे इंपॉर्टेंट स्किल है क्योंकि इस स्किल में बहुत लोग पूरा वाला फेल होते हैं। ट्रेड भी ले लेते हैं, स्ट्रैटेजी भी पता है, स्टॉप लॉस भी लगाया है, ट्रेड को मैनेज भी किया, लेकिन प्रॉफिट बुक नहीं कर पाते हैं। तो देखिए आपको पहले से ही प्रॉफिट डिसाइड करना पड़ेगा कि इतना मूवमेंट अगर हो जाएगी so I will be booking some of my profits, या फिर पूरी क्वांटिटी निकाल लूँगा, या फिर कुछ क्वांटिटी निकालूंगा, कुछ क्वांटिटी का स्टॉप लॉस में कॉस्ट टू कॉस्ट ले आऊँगा, देन बिग प्रॉफिट्स के लिए ट्रेल करूँगा। अब देखिए intraday trading में अगर आप इंट्राडे करते हैं तो डेली आपको दो परसेंट चार परसेंट मूवमेंट नहीं मिलने वाली है, ये मैं आपको बता दूं। बट हाँ, अच्छी खासी मूवमेंट आप रोज़ रोज़ कैप्चर करते हैं, छोटी छोटी भी। So on sample basis, on month on month basis and on week on week basis आप एक बहुत बढ़िया प्रॉफिट्स कैप्चर कर लेंगे अगर आप कंसिस्टेंट बेसिस पे प्रॉफिट बुक करते हैं तो। अगर मैं आपको एक स्किल बताऊं सो देखिए फ्रेंड्स, जितनी बार भी आप प्रॉफिट बुक करेंगे as compare to booking loss, आपका जो माइंड होगा ना वो बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंट हो जाएगा, क्योंकि जितनी बार आप प्रॉफिट बुक करते हैं आपको लगेगा माइंड में क्या लगता है कि, कि आप प्रोफेशनल एंड profitable ट्रेडर की तरह अप्रोच कर रहे हो, क्योंकि आपका माइंड प्रॉफिट बुक कर रहा है, लॉस बुक नहीं कर रहा है। देखिए ये मैं आपको बता ही सकता हूँ, जब आप करेंगे आपके जब माइंड में लगातार प्रॉफिट बुक करने का स्किल बिल्ड हो जाएगा ना, तो आपको लगेगा कितना इंपॉर्टेंट चीज़ है प्रॉफिट बुक करना। अब देखिए आप क्या कर सकते हैं कि आप मुझे कमेंट करके बताइए कि आप कितने परसेंटेज टर्म्स में टारगेट रखते हैं ऑफ योर एंट्री प्राइस। मतलब अगर आपने थाउजेंड रुपीज़ पे एंट्री ली है एक हज़ार रुपये वाले शेयर के प्राइस में, तो आपका कितना टारगेट रहता है? सात रुपये, पाँच रुपये, तीन रुपये, दस रुपये, बीस रुपये। आप मुझे कमेंट करके बताइए, फिर डेफिनेटली मैं आपको बताऊंगा कि कितना टारगेट आपको रखना चाहिए। नेक्स्ट पॉइंट हम लोग का रहेगा friends, trade in sample basis. देखिए सैंपल साइज का मतलब क्या है कि आपको जब भी ट्रेड करना है तो ये सोच के चलना है कि मैं सैंपल बेसिस में Trading करूंगा। Trading is all about probability. देखिए जितने प्रोफेशनल ट्रेडर्स हैं, जितने प्रोफेशनल गैम्बलर्स हैं, वो प्रोबेबिलिटी टर्म्स में सोचते हैं। कहने का मतलब क्या है कि ये नहीं सोचते हैं कि मेरा अगले ट्रेड में प्रॉफिट होगा या फिर उसके अगले ट्रेड में प्रॉफिट होगा, जी नहीं। वो क्या सोचते हैं कि आगे के बीस ट्रेड में ऑन सैंपल बेसिस अगर मैं बीस ट्रेड लूंगा, after deducting my brokerage, after deducting my losses, I will be profitable net on net basis. तो ये आपको सोचना पड़ेगा। आगे के बीस ट्रेड लीजिए अपनी स्ट्रैटेजी पे with proper risk management, position sizing के साथ, फिर आप सोचिए कि प्रॉफिटेबल है कि नहीं। पता चला आपने एक ही ट्रेड में सोचा यार मैं तो लॉस चला गया और आप डिप्रेस्ड हो गए, तो कहीं ना कहीं आपका माइंडसेट गलत है। कभी भी अपने को एंड स्ट्रैटेजी को जज नहीं कर सकते हैं तीन से चार ट्रेड लेके। कम से कम आप अगर स्ट्रैटेजी कोई अगर आप फॉलो करते हैं तो कम से कम उस पर सौ से डेढ़ सौ परफेक्ट सेटअप पे ट्रेड लीजिए, देन ही आप जज कर सकते हैं कि वो स्ट्रैटेजी आपको सूट करती है कि नहीं। सो लास्ट पॉइंट आएगा हम लोग का, डूइंग द एक्सरसाइज रेगुलरली। जो भी एक्सरसाइज मैंने आपको बताई है, जो भी आपको मैंने सेवन टू एट पॉइंट्स बताए हैं, सेवन पॉइंट्स ही मेन थे। पहला आपने क्या करना है कि आपको एक मार्केट चूज करना है, किस मार्केट में आप ट्रेड करना चाहते हो। मैं आपको कंक्लूजन बता रहा हूँ, फाइन। साथ में मैं आपको मैं सॉल्यूशन भी बताऊंगा। तो आप क्या करिए, अगर आप बिगिनर हैं, आप कैश मार्केट को चूज कीजिए, नॉर्मल बाइंग सेलिंग कीजिए with up to two to three x margin, उससे ज़्यादा मार्जिन मत यूज़ कीजिए। और nifty फिफ्टी के बढ़िया वाले स्टॉक्स को चूज करके केवल उसमें Trading कीजिए। Second point, define an edge. तो एज का मतलब क्या है? स्ट्रैटेजी। स्ट्रैटेजी आप कोई भी देख सकते हो, आप बुक से भी पढ़ सकते हो, मेरे चैनल पे भी कुछ स्ट्रैटेजीज पड़ी हैं, आप उनको रेफर कर सकते हो। बस आपको स्ट्रैटेजी पे कम से कम एक महीने बैक टेस्ट करना है, दो महीने बैक टेस्ट करेंगे तो आपको अच्छा खासा रिजल्ट देखने को मिलेगा। अब देखिए मैं एक चीज़ आपको और बता दूं कि अगर आप तीन स्ट्रैटेजी फॉलो करेंगे तो शायद आपको एक ही स्ट्रैटेजी अच्छी लगे, तो स्ट्रैटेजी आपको निकालना पड़े, तो डेफिनेटली विदाउट कंफ्यूजन आप उन दोनों स्ट्रैटेजी को हटाइए और जो आपको जिसमें भरोसा आता है उसको फॉलो कीजिए, फाइन। नेक्स्ट आएगा हम लोग का टाइम फ्रेम। तो टाइम फ्रेम आपको कौन सा यूज़ करना है, मेरे हिसाब से क्या कीजिए, आप फाइव मिनट में ट्रेड लीजिए, एग्जिट कीजिए। आवरली, डेली एंड थर्टी मिनट का आप टाइम फ्रेम यूज़ कर सकते हैं। डेली टाइम फ्रेम से आप डिसाइड कीजिए ट्रेंड कि अप ट्रेंड है कि डाउन ट्रेंड में है या फिर नैरो रेंज में है। आवरली एंड थर्टी मिनट में आप important support, resistance and trend line को ड्रॉ कर सकते हैं। अब देखिए बात आती है एंट्री की, एग्जिट की एंड स्टॉप लॉस की। तो प्रॉपर एंट्री लीजिए सर। अगर एंट्री छूट गई है ट्रेड को मत चेज कीजिए, दूसरे स्टॉक पे फोकस कीजिए। फोमो का भी प्रॉब्लम होता है, फियर ऑफ मिसिंग आउट, लोग पहले ही ट्रेड ले लेते हैं, तो उसको भी आपको ध्यान देना पड़ेगा।
प्रॉपर पोजीशन साइजिंग के साथ स्टॉप लॉस लगाइए। और जब भी मार्केट आपको प्रॉफिट दिखाए, मतलब आपको दिखता है कि मुझे यहाँ प्रॉफिट बुक करना चाहिए, without any second thought profit को जरूर बुक कीजिए। नेक्स्ट पॉइंट क्या है कि आपको सैंपल बेसिस में सोचना है। सैंपल बेसिस का मतलब क्या है कि आपको ये सोचना है कि आगे के 20 ट्रेड, आगे के 30 ट्रेड मैं लेने वाला हूँ और उसमें देखूंगा कि वेदर I am profitable और नॉट। ऐसा नहीं कि बस आज ट्रेड किया, दो ट्रेड लिए, लॉस हो गया तो मतलब यार स्ट्रेटजी गलत है या फिर Trading पे ये चीज़ मुझे काम नहीं करती है। जी नहीं, ऐसा नहीं होना चाहिए। प्रोबेबिलिटी गेम खेलने की पूरी कोशिश कीजिए। और लास्ट क्या करना है कि जो भी मैंने आपको स्टेप्स बताए हैं, जो भी मैंने आपको इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बताए हैं, इसको आपको एक्सरसाइज में बिल्ड करना पड़ेगा। मतलब आप कम से कम 25 डेज़ कीजिए। 25 डेज़ अगर आप करेंगे तो आपके सबकॉन्शियस माइंड में अच्छी चीज़ें बिल्ड हो जाती हैं और वो आपका सेकंड नेचर बन जाता है। तो अगर वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा। कमेंट है किसी भी पॉइंट के रिगार्डिंग डेफिनेटली कमेंट करके बताइए। अब मैं क्यों बोलता हूँ कमेंट करने को, अगर आपका क्वेरी है तो। देखिए क्या होता है कि कुछ क्वेश्चंस हमारे ऐसे होते हैं, अगर उसका आंसर मिल जाए तो हमारी Trading शायद इंप्रूव हो जाए, एक आंसर ही आपका शायद Trading इंप्रूव कर दे। तो डेफिनेटली आपका कोई भी क्वेरी है मुझे आप कमेंट करके बताइए। उन सभी लोगों को वीडियो शेयर कीजिएगा जिनको Trading में प्रॉब्लम होती है, Trading में वो एक अपना स्किल बिल्ड नहीं कर पा रहे हैं, मतलब प्रॉपर तरीके से Trading को अप्रोच नहीं कर पा रहे हैं। हम लोग नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं किसी ऐसे ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ जिससे कि आप एक कंसिस्टेंट बेसिस पे इंडिपेंडेंट एंड profitable ट्रेडर बन पाए। Till then, thanks for watching this video. God bless you all and bye bye.